जय हिंद दोस्तों, और बताइए आप लोग कैसे हैं? I hope आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और सफलता की ओर अग्रसर होंगे। तो चलिए पहले कल का क्वेश्चन मैं लेती हूँ। मैंने कल पूछा था कि संजीव खन्ना जी का कार्यकाल छः महीने का क्यों और डी वाई चंद्रचूड़ जी का कार्यकाल दो साल का क्यों था। आखिर में पद तो एक ही है, लेकिन ये इतना डिफरेंस क्यों? तो चलिए मैं आज आप लोगों को बताती हूँ कि ऐसा क्यों। भारत के इक्यानवे मुख्य न्यायाधीश के तौर पर जस्टिस संजीव खन्ना ने शपथ ली है, ठीक है। और 10 नवंबर को हमारे जो चीफ जस्टिस थे डी वाई चंद्रचूड़ जी, ये रिटायर हो चुके हैं। और देखा जाए तो संजीव खन्ना जी का जो कार्यकाल है वो छः महीने का है। ये तेरह मई 2025 तक अपने पद पर बने रहेंगे, ठीक है। तो इनका कार्यकाल छः महीना क्यों? वो इसलिए कि जैसे कि हमारे भारतीय संविधान के तहत चीफ जस्टिस का कार्यकाल आमतौर पर पैंसठ वर्ष की आयु तक होता है, यानी जब तक चीफ जस्टिस की आयु पैंसठ वर्ष तक होती है, पैंसठ वर्ष से कम होती है, तब तक वह अपने पद पर बने रह सकते हैं। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की प्रक्रिया ज्ञापन के मुताबिक भारत के मुख्य न्यायाधीश के पद पर सर्वोच्च न्यायालय के सबसे वरिष्ठ न्यायाधीश को बैठना चाहिए। और क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के सभी जजों को पैंसठ साल की उम्र में रिटायर होना है, इसलिए मुख्य न्यायाधीश के कार्यकाल की अवधि इस बात पर निर्भर करती है कि ज्वाइनिंग के समय उनकी उम्र क्या थी। अब इनका जो है डेट ऑफ बर्थ चौदह मई 1960 है, तो आप यहाँ पे देख लीजिए, ये इसीलिए इनका जो कार्यकाल है तेरह मई 2025 तक है, ठीक है। तो आप लोग, आप लोगों का अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि अगर संजीव खन्ना जी पद से जब रिटायर होंगे तेरह मई 2025 तक ही रहेंगे, तो जब ये रिटायर हो जाएंगे तो उसके बाद वरिष्ठता क्रम को ध्यान में रखते हुए किसको न्याय सी आई जी, सी जे आई का पद मिलना चाहिए, ठीक है, या फिर किसको मिलेगा, मिलना चाहिए। अब मिलेगा मैंने इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि ये जो चीज़ है इसको पहले इंदिरा गांधी के समय में ब्रेक किया गया है, ठीक है। तो वो भी आप लोग बताइएगा कि किसके लिए ब्रेक किया गया था। चलिए मैं हिंट दे दे रही हूँ, हंस राज खन्ना जो ये सीजीआई बने हैं ना संजीव खन्ना जी, इन्हीं के वो चाचा थे, ठीक है। तो उनके बारे में भी आप लोग पता लगा के बताइएगा, अन्यथा इस क्वेश्चन का आंसर अब नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा।
तो चलिए दोस्तों current affairs की चर्चा करते हैं 14 नवंबर 2024 का। तो आप देख सकते हैं recently which minister has approved the formation of the first all women battalion of the Industrial Security Force CISF। तो इसमें हिंदी में देखिए, हाल ही में किस मंत्रालय ने औद्योगिक सुरक्षा बल CISF की पहली सर्व महिला बटालियन के गठन की मंजूरी के गठन को मंजूरी दी है?
आंसर है आपका गृह मंत्रालय, home ministry. Second question, where has DRDO recently conducted the first flight test of long range and land attack cruise missile? हाल ही में कहाँ डीआरडीओ ने long range land attack cruise missile का पहला उड़ान परीक्षण किया? Answer is Odisha. Third question is, who has recently launched AIIMS Darbhanga and other projects costing more than 1260 crore? हाल ही में किसने 1260 करोड़ रुपए से अधिक लागत की लगने लागत वाले एम्स दरभंगा और अन्य परियोजनाओं का शुभारंभ किया? आंसर इज प्रधानमंत्री Narendra Modi.
Fourth question is, Asian Development Bank has approved a loan of how many million dollars under the Uttarakhand Livelihood Improvement Project? एशियाई बैंक एक एशियाई विकास बैंक ने उत्तराखंड जीवन यापन सुधार परियोजना के तहत कितने मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है? Answer is 200 million dollars. Fifth question is, recently on which date has Public Service Broadcasting Day been celebrated? हाल ही में किस तारीख को लोक सेवा प्रसारण दिवस मनाया गया? आंसर है 12 नवंबर, 12 नवंबर। ओके,
मैं आप लोगों को पहले ये बता दूं कि आज इस वीडियो में स्टडी से रिलेटेड कोई बातें अभी नहीं हैं, क्योंकि आज मेरा कोई पढ़ाई हुआ ही नहीं। जब हुआ ही नहीं तो मैं आज किस चीज़ पे स्टडी का बताऊं, क्योंकि मेरी एक रत्ती भी कोई पढ़ाई नहीं हो, बस एक घंटा की ही पढ़ाई हुई है और एक घंटा में मैंने कुछ ऐसा खास पढ़ा भी नहीं है। वो थोड़ा सा हिस्ट्री का था, उसी को रिवीजन किया है, तो वही एक घंटा की पढ़ाई हुई है बस, बाकी कुछ भी नहीं हुआ है। तो इस वजह से आज मेरा स्टडी टारगेट, सोर्स, टॉपिक जो भी है वो चीज़ें नहीं हैं। तो मैं चलिए आप लोगों को जो आउटसोर्सिंग जॉब के बारे में बताना था वो बता दूं कुछ। तो आप ये भी देखिए, पहले ये वीडियो इस पर बना चुकी हूँ और फिर वही है, लेकिन काफ़ी नए लोग जुड़ते रहते हैं तो उनके लिए भी ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं S S enterprises security guard का है, ये लास्ट डेट है 14/11/2024 और अनिवार्य शैक्षिक योग्यता है एसएससी हाई स्कूल, ठीक है, उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम, ठीक है, जनपद बागपत, आगरा, मथुरा, मैनपुरी, अलीगढ़, एटा, कासगंज, हाथरस, बरेली, बदायूं, पीलीभीत, इटावा, औरैया, झांसी, जालौन, लखीमपुर खीरी, ठीक है। और वेतन आपका 10,300। यहाँ पे रिक्त विवरण यहाँ है ना, ये रिक्त विवरण पे आप जाके पूरा चेक कर सकते हैं, आवेदन करें यहाँ उसी के बगल में है, तो आप यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं फॉर्म। लक्ष्य फाउंडेशन में क्या है, instructor cosmetology, basic cosmetology, hair and skin care, ठीक है, हेयर एंड स्किन केयर का आपका शैक्षिक योग्यता भी होना चाहिए। व्यावसायिक शिक्षा है बस्ती संत कबीर नगर और सिद्धार्थ नगर, ठीक है। और ये आपका लास्ट डेट है 15/11/2024, सारा कुछ इसमें आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। और इसका वेतन है सैलरी 23,600।
Lakshya foundation instructor electronic mechanic, इसमें इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक होना चाहिए, व्यावसायिक शिक्षा बस्ती संत कबीर नगर सिद्धार्थ नगर। फिर लास्ट डेट सेम है पंद्रह ग्यारह चौबीस एंड वेतन is also same. Lakshya foundation का इसका भी अंतिम तिथि और वेतन सेम है और अनिवार्य शैक्षिक योग्यता भी सेम नहीं, वो अलग है, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी या फिर सिस्टम मेंटेनेंस, ठीक है, information communication technology system maintenance, okay. व्यावसायिक शिक्षा है बस्ती संत कबीर नगर सिद्धार्थ नगर। लक्ष्य फाउंडेशन के तरफ से ही आ, मतलब लक्ष्य फाउंडेशन का इंस्ट्रक्टर का इसमें मैकेनिक व्हीकल, ठीक है, और शिक्षा व्यावसायिक शिक्षा है बस्ती संत कबीर नगर सिद्धार्थ नगर और लास्ट डेट पंद्रह ग्यारह चौबीस, सैलरी तेईस छः सौ। Lion security guard services peon S H S C intermediate माध्यमिक शिक्षा विभाग, ठीक है, तो लास्ट डेट है पंद्रह ग्यारह चौबीस, माध्यमिक शिक्षा विभाग कन्नौज में है और क्वालिफिकेशन इंटरमीडिएट पास, एज आपका एटीन टू फोर्टी ईयर्स और ये आप सैलरी देख सकते हैं eleven thousand seventeen seven seventy nine, eleven thousand seventy nine, okay. Lion security guard, lion security guard services sweeper का एच एस सी इंटरमीडिएट माध्यमिक शिक्षा विभाग कन्नौज, इंटरमीडिएट पास होना चाहिए, एज है eighteen to forty years and salary is also same. फिर है यहाँ पे है Lakshya foundation instructor refrigerator refrigeration and air conditioning technician, अनिवार्य शैक्षिक योग्यता आर ए सी। प्लीज़ आपके इसके बारे में थोड़ा डिटेल चेक कर लीजिएगा, I don't know about R A C, okay. व्यावसायिक शिक्षा है बस्ती संत कबीर नगर और सिद्धार्थ नगर, पंद्रह ग्यारह चौबीस, सैलरी सेम। इसमें भी प्यून का है, lion security guard services H S C intermediate माध्यमिक शिक्षा विभाग कानपुर नगर, eighteen to fourteen years, last date पंद्रह ग्यारह चौबीस, ठीक है, ग्यारह हज़ार उन्यासी ये आपका सैलरी है। फिर ये भी है स्वीपर का और ये भी इसका लास्ट डेट सैलरी और एज सेम है, कानपुर नगर में है, माध्यमिक शिक्षा विभाग, अनिवार्य शैक्षिक योग्यता एच एस सी इंटरमीडिएट। तो आपका ये इतना हो गया जॉब के बारे में, ठीक है। I hope ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी और कल से आपको पूरा study target, source, टॉपिक जो भी है सब कुछ मिलेगा। आज किन्हीं कारणों से के वजह से मेरा नहीं पढ़ाई नहीं हो पाया, जिस वजह से मैं आप लोगों को क्या टारगेट दूँ, क्योंकि मैं टारगेट जब पूरा कर पाती हूँ तभी मैं देती हूँ, ठीक है, कि मैं कितना कर पा रही हूँ मैं उसी अकॉर्डिंग टारगेट बनाती हूँ और देती हूँ, तो ठीक है। और I hope आप सभी लोग स्वस्थ रहिएगा, मस्त रहिएगा और सफलता की ओर अग्रसर होइएगा।